हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। आज की इस वीडियो में हम पुनः हम एक बार फिर से 6th Pay Commission संबंधित अपडेट लाए हैं। तो आज की मीटिंग जो सर्व कर्मचारी मोर्चा और Punjab government के मध्य हुई, उसमें क्या-क्या निर्णय हुए और मीटिंग में किन मुद्दों पर सहमति बनी और किन पर नहीं बनी, तो इसी के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको मेरे द्वारा अपलोड की जा रही वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, साथ में वीडियो को लाइक व शेयर भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों, अगर हम पहले मुद्दे की बात करें तो वो था गुणांक का, मल्टीपल फैक्टर्स का। जैसा कि आप सभी जानते हैं, 6th Pay Commission के अनुसार 2.25 और 2.59 का फैक्टर्स दिया गया है, जिसके आधार पर सैलरी की कैलकुलेशन की जानी है। परंतु सरकार के इस फैसले के खिलाफ कर्मचारियों ने समय समय पर विरोध किया है और 29 तारीख की जो पटियाला में बहुत विशाल रैली हुई थी, जिसमें लगभग 17,000 से ऊपर सरकारी कर्मचारी एकत्रित हुए थे, उसमें विरोध प्रदर्शन भी किया था। परंतु सरकार ने यह क्लियर कर दिया है, जो फैक्टर्स है उसमें किसी भी प्रकार की चेंजिंग नहीं होने वाली है, कोई भी बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। परंतु यहाँ पे उन्होंने एक बात और कही है कि किसी भी कर्मचारी की सैलरी जो है 15% जो ग्रॉस सैलरी बढ़ेगी ही बढ़ेगी, ये वादा किया है उन्होंने। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी कर्मचारी की सैलरी जो 31/12/2015 को जितनी भी थी उस पे जो ग्रॉस सैलरी पे जो है 15% की बढ़ोतरी होगी ही होगी। अगर किसी कर्मचारी की सैलरी 6th Pay Commission की काउंटिंग के अनुसार 15% बढ़ोतरी पर नहीं पहुंचती है तो उनकी जो मिनिमम जो बढ़ोतरी है वो 15% कर दी जाएगी। आ, नंबर 2 पे हम अगर बात करें तो अलाउंसेस की करेंगे। अलाउंसेस पे भी चर्चा हुई और अलाउंसेस खासकर जो नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंसेस जो डॉक्टर्स के लिए दिया जाता है उस पर भी चर्चा हुई। हालांकि डॉक्टर्स की ओर से इस मीटिंग में किसी ने भाग नहीं लिया, वो हट। यहाँ पे सरकार ने ये कहा कि जो अलाउंसेस है जो डीलिंग किए गए थे, कहने का डीलिंग का मतलब ये है कि जो बेसिक सैलरी में उनको एड अप नहीं किया गया है, उनको उसे अलग कर दिया जाया गया है। अगर हम नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंसेस जो डॉक्टर्स को मिलता है उसकी बात करें तो वो 25% था, परंतु सरकार ने उसे 20% कर दिया है। और इस पर Manpreet Singh माननीय वित्त मंत्री पंजाब सरकार जी का कहना है कि सैलरी में हाइक होने के कारण जो है उनके जो अलाउंसेज है वो 20% हो गए हैं। इसमें किसी प्रकार की कटौती हमने नहीं की है, बल्कि अलाउंसेज यथावत रहे हैं। सैलरी में हाइक हो गया इसलिए जो है उनके अलाउंसेज 20% हो गए हैं। तो कुल मिला के ये बात कहें, जितने भी अलाउंसेज है भत्ते हैं उनको देने के लिए सरकार तैयार हो गई है। दोस्तों, जो अगला मुद्दा था वो था कच्चे एम्प्लॉइयों को पक्के करने के बारे में। जो कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ है या टीचर्स का ये ऐसे अस्थायी रूप से जो काम कर रहे हैं उनको रेगुलराइजेशन करने के बारे में, उनके नियमितीकरण के बारे में अगला जो मुद्दा था वो चर्चा का था।
और इस पर सरकार ने ये कहा कि हम मानसून सत्र में protection and regularisation bill of the contractual employees ला रहे हैं और उसी के दौरान इस मुद्दे पे चर्चा की जाएगी। अगला मुद्दा एनपीएस कर्मचारियों को था, जिनकी नियुक्ति एक एक दो हज़ार चार के बाद हुई है। पुरानी पेंशन को लेकर यह मुद्दा था, परंतु पुरानी पेंशन देने के लिए फ़िलहाल सरकार ने खड़े हाथ कर दी है साफ़ साफ़ मना कर दिया है और इन्होंने ये कहा है कि भविष्य में इसके बारे में हम ज़रूर सोचेंगे, परंतु फ़िलहाल हम पुरानी पेंशन देने के पक्ष में नहीं है। साथ में पारिवारिक जो फैमिली पेंशन की अगर बात करें, फैमिली पेंशन देने के लिए सरकार राज़ी हो गई है और उन्होंने कहा है कि जल्द ही इसकी नोटिफिकेशन, फैमिली पेंशन की नोटिफिकेशन जो है लागू कर दी जाएगी। अगला मुद्दा आशा वर्कर्स, आंगनबाड़ी और एमडीएम वर्कर्स से संबंधित है, जो मान भत्ते, मिनिमम मान भत्ते को लेके जो मुद्दा था उस पर चर्चा। इस पर सरकार का ये कहना था कि इसमें आप केवल 6th pay commission के बारे में ही चर्चा करो और इसके लिए आपको अलग से समय दिया जाएगा जितने भी अन्य मुद्दे हैं। दोस्तों, एक अन्य मुद्दा जो पंद्रह एक पंद्रह का पत्र है उससे संबंधित था, यानी कि probation period से संबंधित, इसके बारे में भी कोई भी चर्चा नहीं हुई और सरकार ने इस मुद्दे को चर्चा में लाने से बिल्कुल से इनकार कर दिया और ये कहा कि दूसरे समय में हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे, अभी केवल 6th pay commission की नोटिफिकेशन से संबंधित ही चर्चा की जाए। तो दोस्तों, इस प्रकार से आज बहुत सारे डिस्कशन हुई जिसमें कुछ पॉइंटों पर सहमति बनी और कुछ में नहीं बन पाई है। अब सरकार की इस फैसले के बाद सर्व कर्मचारी नेताओं ने यह फैसला लिया है कि 7 तारीख को सभी एम्प्लॉयज़ की एक बड़ी मीटिंग लुधियाना में रखी जाएगी और उस मीटिंग में जो भी फैसला आता है उस पर आगे बढ़ा जाएगा। अगर सभी एम्प्लॉयज़ को जो 15% की हाइक है या इंक्रीजमेंट है वो सही लगती है तो सर्व कर्मचारी मोर्चा के सभी सदस्य बैकफुट पे आ जाएंगे। अगर सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगती है तो उस दशा में जो उस स्थिति में जो एजिटेशन है उसको और बढ़ाया जाए। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।